तो इस पर्टिक्लर लेक्ट्टर हार्वेस्ट फेस्टिवल्स लिखेंगे इंडिया में तो हार्वेस्ट फेस्टिवल्स में कोई बहुत ज़्यादा हमने तोपे नहीं चलानी है ठीक है अगर आप लोग अगर आप लोग अगर लोग अगर लोग अगर प्रिपेर कर रहे हो तो agriculture के 2000 प्लस questions आपको मिल जाएंगे और काफी low prices है 50% off चल रहा है 300 रुपीस का आपको around ये course पढ़ता है अगर आप code use करते हो और इसके अंदर आपको बहुत सारे हर तरह के different agriculture के MCQs मिलेंगे जो आपको आपकी preparation के अंदर काफी useful रहने वाले हैं Let us quickly start with the Indian Harvest Festivals फटा-फट से इस वीडियो को हमें complete करना जादा लंबा नहीं ताकि आप फटा-फट इसको कर सको और खतम करो ठीक है और जितना हो सके कोशिच करो कि वीडियो देखते देखते ही चीजों को learn कर लो सबसे पहले आजाओ जी लोडी के उपर लोडी आपका Harvest Festival है और काफी famous festival है specially Northern India के अंदर और Northern India में भी मैं बात करूँ तो specifically Punjab जो state region है उसके around जो region आजाता है वो काफी importance है लोडी की Hindus and six दो religions के लोग इसको celebrate करते हैं पंजाब जो है वो क्रक्स है लेकिन आपको हर्याना हिमाचल जम्मू एंड कश्मीर में भी यह celebrations लोडी के बनते हुए दिखेंगे and harvest season के ओंसेट को basically यह mark करता है starting of the harvest season around January month में इसको celebrate किया जाता है मकर सकरान्ती अगें North India का एक important harvest festival है और इसको one of the oldest harvest festival इंडिया में consider किया जाता है काफी colorful festival यह होता है all right then we have pongal pongal जो है specifically festival है Tamil Nadu का और Tamil के अंदर जो word pongal is the Tamil word और इसका मतलब होता है spilling over तो basically यह एक boiling rice festival होता है इसके अंदर basically होता क्या है pot के अंदर ना चावल रखा जाता है बहुत सारा और उसको जो मतका है जो pot है उससे overflow ना हो जाए ठीक है इसलिए इसको pongal कहते है चार दिन का यह festival होता है and mainly this is dedicated to lord indra ताकि rainfall वगेरा जो है वो अच्छे से हो आप जानते हो कि इंडिया के अंदर rain fed agriculture है हमारे यहाँ पर mainly and definitely importance of rain is very high then we have भोगाली भी हू भोगाली भी हू असाम के अंदर celebrate किया जाता है and basically यह जो festival है उससे उसमें एक important event होता है जिसको हम बोलते है उरुका उरुका बेसिकली एक तरह का community fest होता है ठीक है जिसको आप लंगर बोलते हो ना पंजाब वाली साइड में लंगर उसको हम बोलते है इसको माग भी हू भी कहते है and काफी vibrant festival है East India में इसको celebrate किया जाता है specifically असाम बिसाखी पंजाब और हर्याना का एक festival है and this is basically a thank giving festival भगवान को एक तरह से शुक्रियादा इसमें किया जाता है अगर harvest जो है because of a good harvest ठीक है तो यह एक तरह का post harvest festival है लदाख harvest festival यह कश्मीर के लदाख, जांसकर और कार्गिल रीजन में इसको celebrate किया जाता है जो भी monasteries, बुद्धिस monasteries और स्तूपाज हैं उस region में उनको decorate अच्छे से किया जाता है cultural ceremonies conduct किया जाते है fairs, जो हैं handicraft fairs जो हैं उनको भी organize किया जाता है बसंत पंचमी यह eastern states के अंदर में इसको celebrate किया जाता है specifically West Bengal and Bihar अगर हम बात करें basically बसंत पंचमी जो है spring season के onset को mark करता है और पंजाब के अंदर, हर्याना पंजाब के अंदर भी इसकी काफी importance है हर्याना और पंजाब के अंदर इस time पर आपको mustard crop fields में पूरा एकदम yellow आपको ऐसा लगएगा कि the state of Punjab has turned completely yellow ठीक है, वो तयार हो जाती है वांगला, यह मेगालिया और असाम का एक festival है इसके अंदर basically जो गारो tribes होते हैं ना मेगालिया के वो इसको celebrate करते हैं और 100 drums play किया जाते हैं, 100 drum festival भी इसको का जाता है और इस festival में mainly sun god की worship जो है, वो की जाती है का Pomblang Nongkrim, यह मेगालिया का एक festival है और mainly जो खासी tribe है, मेगालिया के वो इसको celebrate करते हैं usually worship goddess, काबले, सिंशर और basically यह जो festival है, plentiful यानि कि एक तरह से जैसे आपका बैसाखी हमने देखा ना कि यार अच्छा harvest को celebrate करने के लिए thank giving festival है, similarly का Pomblang Nongkrim भी एक thank giving festival है for the good harvest then we have noakai, यह Odisha के अंदर festival celebrate किया जाता है, काफी famous festival है और यह festival सिरफ अच्छे harvest के लिए नहीं होता यह basically एक तरह का symbolization होता है कि जो पिछले बुरे दीन निकल गए है, उनको भूल करके आने वाले अच्छे दिनों को जो है, welcome किया जाए गोडी पाडवा, यह महराष्टा के अंदर celebrate किया जाता है रंगोलीज वगरा बनाई जाती है, घरों में फूलों से सजावट की जाती है नाबना यह West Bengal के अंदर किया जाता है and basically पैडी plantation harvest के लिए यह famous है ठीक है, जो चावल का plantations है West Bengal region में वहाँ पर harvest के time पर इसको celebrate किया जाता है ठीक है, and यहाँ पर जब rice की harvesting होती है तो पूरा एक festive महौल जो है, वो create हो जाता है then we have Onam Onam Kerala का है, and basically, different different parts में Kerala में इसको celebrate किया जाता है, और basically जो Onam festival है, this is the arrival of Mahabali, 10 days arrival of Mahabali, and basically we are not going to go into the details of the legend of Mahabali or the fairy tales of Mahabali, बस आपको इतना याद रखना है कि Kerala का festival है, Ogedi यह Andra Pradesh और Karnataka के अंदर celebrate किया जाता है, and basically यह harvest festival को, इसलिए भी अच्छा consider किया जाता है, कि अगर आपको कोई नया काम या कोई नया व्यापार शुरू करना है उसके लिए भी काफी शुब इसको माना जाता है Vishu, Kerala और Karnataka में celebrate किया जाता है, इसके अंदर Lord Vishnu या Lord Krishna की worship किये जाते हैं, family lunches organize किये जाते हैं, अगेरा यह Mumbai का specific festival है crop festival है, और इसको भी काफी enthusiasm के साथ Mumbai में celebrate किया जाता है, then finally we have Dree festival, Dree festival जो है यह Arunachal प्रदेश के अंदर celebrate किया जाता है, and basically, अपातनी जो tribe है Arunachal के अंदर, वो इसको mainly celebrate करते हैं, for the harvest season तो यह कुछ important festivals है बहुत ज़्यादा इसके उपर tension नहीं लेनी है mainly तो आपने festival का नाम और region, जो है वो याद करना है, ठीक है, वो important है, अगर वो question पूछेगा, तो ज़्यादा 80-90% chances यह हैं कि वो यह पूछेगा, कि for example Dree festival, जो एक harvest festival है कौनसी state के अंदर celebrate किया जाता है यह अगेरा कहां celebrate किया जाता है उगाडी कौनसी state में celebrate किया जाता है ओनम कौनसी state में celebrate किया जाता है So, these are the probable questions Okay, so this was the quick video guys, and यह information अगर आप कर लेते हो, तो harvest festival से अगर question आता है तो आपका गलत नहीं होगा Now, I will see you in the next lecture Till then, take care and do not forget to subscribe the channel and share it as well. See you in the next class. Take care and bye